Hello friends, welcome back. Today we are going to discuss about the topic carbon credits trading system. First of all, we should know about the carbon credits trading trading system, right? तो हमको पता है कि हम लोग पढ़ रहे हैं vision 365, vision three three sixty five हम लोग पढ़ रहे हैं, राइट। VISION IAS का जो आपका रिलीज होता है हर साल PT 365, उसको हम लोग पढ़ रहे हैं। और इसके सीरीज में हमने जो है इसके जो सबसे पहला पॉइंट हम लोग पढ़े थे, राइट, उसमें पढ़े थे ग्लोबल सिनेरियो। तो ग्लोबल सिनेरियो में हम लोग पढ़े थे कि आपका जो ओजोन लेयर कैसे डिप्लीट कर रहा है, ये सब चीज़ों में ओजोन डिप्लीटिंग सबस्टेंस वगैरह, जैसे कि आपका C F C, H F C, right, ये सब टॉपिक हम लोग पढ़ चुका है। और उसके बाद हमने पढ़ा था एन डी सी वगैरह पढ़ा था, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन। उसके बाद हम लोग पढ़े थे एन डी सी के बाद हम लोग पढ़े थे क्या एन एच आर सी पढ़े थे, राइट, कि आपका जो नेशनल आपका क्या होता है ह्यूमन राइट, चाइल्ड राइट जो था उसके बारे में पढ़ा था हमने। उसके बाद हमने कोप 28 के बारे में पढ़ा था, राइट। उसके बाद हमने जो है ये सब टॉपिक्स हमने कवर कर लिए थे। आज के इस लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग सिस्टम। तो अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखा है तो जाकर आप लोग वहां से देख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी हम लोग ऑब्जेक्टिव टाइप से पढ़े हुए हैं, ताकि जो है जिस प्रकार से आपका क्वेश्चन रेज किया जाता है, जैसे कि ओडीएस आपका क्या होता है, ओजोन डिप्लेटिंग सबस्टेंस, तो इसको भी हमने बताया था कि आपका क्या होता है। सबसे पहले आपका इंट्रोड्यूस किया जाता था सी एफ सी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, तो इसको रिप्लेस करके किया गया H F C hydrofluorocarbon, right. तो देखा गया कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो था वो आप क्या कर रहा था, ओजोन लेयर को डिप्लेट कर रहा था, ओजोन लेयर को डिप्लेट कर रहा था। उसके बाद इससे आपका क्या हो रहा था कि ओजोन लेयर अगर डिप्लेट, यानी कि जो आपका ओजोन लेयर हमने बताया था कि कहाँ पे पाया जाता है आपका, कि यह है आपका एटमॉस्फेयर है अगर, तो सबसे नीचे वाले को ट्रोपोस्फेयर, उसके बाद उससे ऊपर वाले को स्ट्रेटोस्फेयर, फिर ट्रोपो स्ट्रेटो मेजो थर्मो, ऐसे करके एक्सोस्फेयर ऐसे आता है, राइट। तो जो ओजोन लेयर आपका पाया जाता है वो हमने बताया था कि यहाँ पर पाया जाता है, और यह डिप्लेट कर रहा है। डिप्लेट मीन्स कि धीरे धीरे इसमें होल्स पाए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि मतलब आपका जो है कि जो ग्लो हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो सी एफ सी रिलीज हो रहा है किससे, आपका रेफ्रिजरेटर वगैरह से, तो इससे आपका जो ओजोन लेयर है वो डिप्लेट हो रहा है, इसकी वजह से क्या हो रहा है, आपका प्रॉब्लम हो रहा है। तो उसको रिप्लेस करके एच एफ सी लाया गया था। तो हमने बताया था कि एच एफ सी आपका क्या करता है, ग्लोबल वार्मिंग वगैरह बढ़ाता है। तो देखिए अब ये जो आपका पूरा ENVIRONMENT का टॉपिक होने वाला है यह टोटल इंटरलिंक्ड है, टोटल इंटरलिंक्ड है। कैसे इंटरलिंक्ड है, देखिए जो फर्स्ट टॉपिक हमने पढ़ा था तो फर्स्ट टॉपिक में ही आपका ग्लोबल सिनेरियो में आया था, यही इसी के ओजोन लेयर के बारे में बात किया था आपका ozone layer, right. Ozone layer के बाद हमने देखा था कि किसके बारे में, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पढ़ा था, राइट, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पढ़ा था। तो ग्लोबल वार्मिंग, अब देखिए ओजोन लेयर आपका किससे, सी एफ सी से रिलेटेड था, और वही ग्लोबल वार्मिंग आपका एच एफ सी से रिलेटेड हो जाएगा। उसके बाद हमने देखा था कि कोप 28 के बारे में पढ़ा था, राइट। तो कोप 28 जो है, देखिए अब क्या होगा कि जब वर्ल्ड लेवल पे प्रॉब्लम होने लगा, जैसे कि कल आपका जो ओजोन लेयर डिप्लेशन करने लगा, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने लगा, तो जब प्रॉब्लम होने लगा तो फिर पूरे कंट्री मिलकर क्या करने लगे, इनिशिएटिव लेने लगे इनिशिएटिव क्या लेने लगे कि कैसे इसको कम किया जाए, तो उसी के लिए मीटिंग होने लगा और उसी मीटिंग को कोप 28 बोला, मीन्स कोप बोला गया कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। और 28 क्यों बोला गया, क्योंकि ये 28वां बार हो रहा था, 1995 में आपका स्टार्ट हुआ था, तो इसीलिए इसको अट्ठाईस कोप 28 बोल दिया गया, राइट। तो इसी प्रकार से आपका टोटल जो चैप्टर है जो आपका दिया गया है वो इंटरलिंक्ड है, तो शुरू से आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। अभी जो टॉपिक होने वाला है आपका वो कार्बन क्रेडिट्स ट्रेडिंग सिस्टम है, राइट। तो देखिए इसको हम लोग समझते हैं, कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग स्कीम होता क्या है, देखिए इसको समझते हैं। अब यह भी आपका कैसे है कि बहुत ही इजी टॉपिक है। कैसे इजी टॉपिक है, देखिए इसको सबसे पहले हम लोग समझ-, समझते हैं कि आपका है क्या। देखिए, और हमने जो है यह भी पढ़ा था, हमने यह भी पढ़ा था ग्लोबल साउथ के बारे में पढ़ा था। ग्लोबल साउथ को हमने दिखाया भी था आपका कि ग्लोबल साउथ आपका कहाँ पर पाया जाता है और कैसे है आपका। तो अगर हम वर्ल्ड मैप देखें, वर्ल्ड मैप आपका कुछ इस प्रकार से होगा। ये आपका क्या है, नॉर्थ अमेरिका, ये क्या है आपका साउथ अमेरिका, ये क्या है आपका अफ्रीका, राइट। ये आपका क्या है अरेबियन कंट्रीज, ये आपका क्या है इंडिया, अपना प्यारा भारत, राइट। तो ये आपका कुछ इस प्रकार से होगा और यहाँ पर आपका आ जाएगा ऑस्ट्रेलिया, राइट। तो ग्लोबल साउथ के बारे में हमने बताया था, ग्लोबल साउथ को हमने बताया था कि आपका होता क्या है, ये इस साउथ, साउथ साइड में तो ये सब कंट्रीज आ जाएंगे, लेकिन इसमें ये क्या आता है, ऑस्ट्रेलिया नहीं आता है आपका, ऑस्ट्रेलिया एक्सक्लूडेड था, ऑस्ट्रेलिया आपका ग्लोबल साउथ में नहीं आता है, राइट। तो ये सभी कंट्रीज हम लोग देखेंगे तो ये कंट्रीज आपके क्या है, डेवलप्ड कंट्रीज हैं। क्या है आपके, डेवलप्ड कंट्रीज हैं। तो जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, डेवलप्ड कंट्री कैसे होंगे, देखिए डेवलप्ड कंट्री कैसे होंगे कि जब उनके पास क्या होगा आपका इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा होगा। क्या होगा आपका, इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा होगा। और देखिए जब इंडस्ट्री ज़्यादा होगा तो फिर वो क्या करेंगे, हमको पता है इंडस्ट्री ज़्यादा होगा तो वो क्या करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेंगे। तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेंगे तो देखिए जितने भी आपके डेवलप्ड कंट्रीज हैं, डेवलप्ड कंट्री की मीन्स जो डेवलप हो चुके हैं उनका जो कार्बन एमिशन बहुत ज़्यादा है, राइट। तो देखिए कार्बन एमिशन बहुत ज़्यादा है, ये मान लीजिए डेवलप कंट्री है, तो डेवलप्ड कंट्री में क्या होगा आपका कार्बन एमिशन ज़्यादा होगा कि कार्बन ये लोग बहुत ज़्यादा रिलीज कर चुके हैं। जैसे आपका, अ, नॉर्थ अमेरिका हुआ, कनाडा हुआ, चाइना हुआ, रूस हुआ, तो ये सब डेवलप्ड कंट्रीज हैं, तो ये लोग कार्बन बहुत ज़्यादा रिलीज कर चुके हैं। और जो अभी डेवलपिंग कंट्रीज है, जैसे ग्लोबल साउथ ये सब कंट्रीज आते हैं, तो ये सभी क्या है आपके डेवलपिंग कंट्रीज हैं कि मीन्स अभी डेवलप हो रहे हैं। तो अभी डेवलप हो रहे हैं यानी कि इंडस्ट्री तो अभी इन्होंने सेटअप कर रहे हैं धीरे धीरे। अभी जैसे एग्जाम्पल हम भारत का ही लेते हैं, तो भारत तो हमने बताया था कि 1947 में ही तो ये आज़ाद हुआ, और इंडस्ट्रियलाइजेशन आपका कभी स्टार्ट हुआ तो होता है, एलपीजी आपका कब हुआ 1991 में, राइट। तो 1991 से ही तो अभी ये इंडस्ट्री लगाना सेटअप किया, तो इसने जो है अभी कार्बन तो इन्होंने कम, अ, अपना क्या किया है, यूटिलाइज कर पाया है, मीन्स कार्बन बहुत कम ये लोग, अ, रिलीज किए हैं। तो इसीलिए क्या हुआ है कि कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग सिस्टम जो आया है कि मीन्स देखिए कार्बन आप लोग, ये लोग जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं ये लोग क्या कर चुके हैं, रिलीज कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा रिलीज कर चुके हैं। तो अब ये एक मार्केट सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया। मार्केट सिस्टम कैसे कि ये बहुत ज़्यादा अपना क्या किया है, रिलीज कर चुका है, और ये कोई कंट्री है जो बहुत कम रिलीज किया है, तो ये इससे खरीद सकते हैं।
खरीद सकते हैं कि मीन्स जैसे कि इनके पास बचा हुआ है ना कि आपने कार्बन कम यूज किया है तो आपके पास अभी है कि आप और रिलीज कर सकते हैं, राइट। तो ये अपना सेल कर देंगे डेवलप्ड कंट्री को, तो ये इन इसमें काउंट होगा, ये इसमें काउंट होगा, राइट। तो इस प्रकार से होगा क्या कि इनकी इकोनॉमी बढ़ जाएगी, पैसे मिल जाएंगे, राइट, और इनका भी ग्रोथ हो जाएगा और ये भी अपना क्या कर सकते हैं, कुछ प्रोडक्शन कर सकते हैं, राइट। तो इसी को बोला गया है आपका, यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्केट सिस्टम बोला गया है इसको। यहाँ पर देख सकते हैं कि देखिए आपका ट्रेडिंग ट्रेडिंग सिस्टम वर्क, तो इसी को कार्बन मार्केट बोला जाता है। इसी को जो हमने बताया कि कार्बन मार्केट बोला जाता है कि sale and purchase of carbon, carbon sale and purchase of carbon, इसी को क्या बोलते हैं आप लोग कि कार, आपका मार्केट मार, कार्बन मार्केट बोलते हैं, कार्बन मार्केट बोलते हैं, राइट। तो इसी के बारे में आपको पढ़ना है। तो अब I hope कि मीन्स ये टॉपिक तो आपको ओवरव्यू क्लियर हो गया होगा कि ये कहना क्या चाहता है, राइट। तो अब इसको स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए तो इस प्रकार से आप पढ़ेंगे तो ये इंटरलिंक्ड होते जाएगा, तो ये काफी जो है अट्रैक्टिव होता है। देखिए अब पहला टॉपिक जो आपका स्टार्ट होता है carbon credits trading scheme, right. तो देखिए अब ये न्यूज में क्यों है, सबसे पहले तो इसको समझते हैं। देखिए तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर मीन्स जो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह आप, आपका आता है, वो अनाउंस किया है कि रिफॉर्म होना चाहिए किसमें, कार्बन ट्रेडिंग जो स्कीम है, राइट, लॉन्च्ड इन 2023। तो 2023 में क्या हुआ कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो है वो अनाउंस किया कि रिफॉर्म होना चाहिए जो ये स्कीम आपका क्या होता है कि 2023 का जो रिलीज किया गया है। और ये होता क्या है आपका कि कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग स्कीम, इसको समझते हैं। देखिए setup a carbon trading trading credit trading market, right, जो अभी हमने बताया है कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग मार्केट, मीन्स ये क्रेडिट देता है किसको, जैसे कि कंट्रीज को क्रेडिट क्रेडिट देता है कि क्या क्रेडिट, कि देखिए किसका क्रेडिट हाई होगा, जिसने अभी कम कार्बन रिलीज किया है उसका क्रेडिट हाई होगा, और जो ज़्यादा रिलीज कर चुका है उसका कम होगा। तो ये क्या करेंगे, सेल करेंगे, किससे, किससे सेल करेंगे आपका, कि जिसके पास क्रेडिट हाई है वो सेल कर देगा और जिसके पास कम है वो खरीद लेगा, क्योंकि ये डेवलप्ड कंट्रीज हैं और पैसे भी इन लोगों के पास ज़्यादा है, राइट। तो इस प्रकार से दोनों का ग्रोथ हो जाएगा, राइट। तो उसी को बोला जाता है carbon credit trading market. Second point, first announce under energy conservation act 2001, right. तो ये 2001 एक में आपको पहली बार देखने को मिला था। Amended by the energy conservation amendment bill 2022, 2022 में इसमें कुछ चेंजेस भी किए गए थे, राइट। नेक्स्ट आता है आपका कि कुछ इसके जो है की पॉइंट्स हैं, की पॉइंट्स के बारे में हम लोग समझते हैं। देखिए setup national steering committee, national steering committee की मीन्स आपको समझते हैं, जैसे कि गाड़ी है आपका, वैन है, कोई वैन है, तो वैन में आपका जो ये हैंडल होता है इसी को स्टीयरिंग बोला जाता है, राइट। तो ये अगुआ, इस मीन्स आप इसी से ही क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, it's controls all the market, right. तो उसी को स्टीयरिंग कमेटी बोला जाएगा आपका।
AKA Indian Carbon Market Governing Board headed by Power and Environment Secretariat to govern and oversee the functions of the Indian carbon market, right. तो ये आपका इंडियन कार्बन मार्केट के लिए जो कमेटी बनाई गई उसके बारे में बात कर रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि Bureau of Energy Efficiency would be the administrator for the carbon market and set targets for reduction in emissions, issue carbon credit certificate and accredit carbon verification agencies, right. तो ये आपका क्या कह रहा है कि इसके तहत जो है इंडिया में भी आपके कई इनिशिएटिव लिए गए कि कैसे इनिशिएटिव लिए गए। मान लीजिए आपका क्या है, इंडिया है, राइट। तो इंडिया में आपका कई जगह पे क्या है, इंडस्ट्री है। तो मान लीजिए कोई इंडस्ट्री लगाया जाता है तो इनको भी अब गाइडलाइन जारी किया जाता है कि आपको क्या करना है कि इन सब चीज़ों का क्या करना है, ध्यान देना है। कैसे, जैसे कि नेट जीरो एमिशन को आपको साथ में लेना है, उसके बाद आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट को साथ में लेना है, राइट। उसके बाद आपको क्या करना है कि जिसका ENVIRONMENT को भी आपको प्रोटेक्ट करना है, ना ही आपको जो है क्या आपका कोई डिजास्टर नहीं करना चाहिए। ये सब चीज़ों को आपका क्या करना है, कंसर्न करना है। तो उसी के लिए क्या हुआ है कि आपका जो क्रेडिट सर्टिफिकेट दिया जाता है, तो उसी के बारे में बात कर रहा है। Central Electricity Regulatory Commission will regulate all trading activities, right. तो आपका सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन जो है वही आपके रेगुलेट करते हैं। Grid Controller of India will be the registry of ICM, right. तो ये क्या कह रहा है आपका कि जो ग्रिड, ग्रिड कंट्रोलर होता है, ग्रिड कंट्रोलर की मीन्स जो भी आपका ये जो ग्रिड सिस्टम है, ग्रिड सिस्टम की मीन्स इंडस्ट्रियलाइजेशन सिस्टम है, इसको जो कंट्रोल करते हैं, राइट, वही इसके क्या होंगे, आपके रजिस्ट्री होंगे। नेक्स्ट कह रहा है कि major reforms announced by Ministry of Power. तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर द्वारा जो भी आपके क्या हुए, रिफॉर्म हुए, उसके बारे में बता रहा है। तो देखिए ये अब टोटल इसी के बारे में, मार्केट के ही बारे में बता रहा है आपका। देखिए फर्स्ट कह रहा है कि Bureau of Energy Efficiency to develop the standards and register the project under an offset mechanism. कि मीन्स आपको क्या करना होगा कि आपको एक स्टैंडर्ड डेवलप करना होगा। स्टैंडर्ड डेवलप की मीन इन द सेंस कि मीन्स आपको इन्वायरमेंटल प्रोटेक्ट का ध्यान रखना होगा और जो भी आपके ट्रेडिंग सिस्टम है, मार्केट कार्बन ट्रेडिंग सिस्टम है, उसको भी आपको क्या करना है, फॉलो करना है। Bureau of Energy Efficiency would validate carbon credits as opposed to only verification in the original framework, allowed non-obligation entities purchase the carbon credit certificates voluntary to also register decarbonization projects and generate carbon credits, right. तो देखिए ये इसी के बारे में बात बात कर रहा है आपका कि जो कार्बन मार्केट होता है ये क्या करेगा आपका, देखिए ये कम एमीटर है, राइट, ए एमीटर बी है और ये एमीटर ए है, तो इसके पास अभी कार्बन क्रेडिट बचा हुआ है कि मीन्स ये कार्बन बहुत कम यूज किया है, राइट, तो ये अपना बेच सकता है किससे, यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका सेल किया है, राइट। तो वही कह रहा है कि excess green house gas emission allocated green house gas emission units, right, कि मीन्स ये क्या कर रहे हैं, अब परचेज कर रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा जब यूज कर लिए हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पर देख सकते हैं कि ये धुआं वगैरह रिलीज कर दिए हैं, तो ये बहुत ज़्यादा जो है क्या कर सकते हैं, चुके हैं ENVIRONMENT को आपको क्या कर सकते हैं, पॉल्यूट कर दिए हैं। तो इस प्रकार से इनको खरीदना पड़ेगा किससे, जिसके जिसने क्या किया है, लेस आपका जो है ग्रीन हाउस गैस वगैरह रिलीज किया है, उससे ये खरीदते हैं। देखिए अबाउट कार्बन मार्केट, अब यही कह रहा है आपका टोटल ये मार्केट के बारे में यही बताया है कि trading system in which carbon credits are sold and bought, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रेडिंग सिस्टम बोलते हैं, कार्बन मार्केट बोलते हैं। कि मीन्स आपका कार्बन का जो है खरीद और बेच को ही क्या बोलते हैं हम लोग, ट्रेडिंग सिस्टम बोलते हैं। कंपनीज और individuals can use carbon markets to compensate for their green house gas emissions by purchasing carbon credits from entities that remove और reduce green house gas emissions, right. तो इस प्रकार से आप खरीद सकते हैं, उसी के बारे में बताया गया है कि जिनके पास अभी कम है वो अपना क्या कर सकते हैं, बेच सकते हैं, और जो ज़्यादा रिलीज कर दिए हैं वो उनको खरीदना होगा। One tradable carbon credit equals one ton of carbon dioxide और the equivalent amount of a different green house gas reduced, sequestrated और avoided. Carbon trading introduced by Kyoto protocol in 1997, right. तो कार्बन ट्रेडिंग आपका कहाँ कब इंट्रोड्यूस किया गया था, 1997 में आपका इंट्रोड्यूस किया गया था। और कार्बन ट्रेडिंग आपका क्या होता है ये तो पता ही चल गया, sale and purchase of carbon, right. तो ये जितना इन्होंने सेल करेगा उतना ही इनको रिलीज करना है, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। मान लीजिए 1000 टन इन्होंने सेल किया, इन्होंने सेल किया इनको, राइट, तो 1000 टन ही ये क्या कर सकते हैं, रिलीज कर सकते हैं। वही है। Related news, national carbon registry, registry क्या होता है उसके बारे में बताया कि आपका जो यूएनडीपी होता है, United Nation Development Programme, right, वही इसको क्या करता है, रजिस्टर करता है। An open source software that allow countries to effectively manage national data process for carbon trading credits, right. तो इस प्रकार से ये बता रहा है कि कार्बन मार्केट के आने की वजह से क्या होगा कि अब इसको हम लोग रिड्यूस कर पा रहे हैं। Has been accredited as a digital public good, right. और ये अभी इससे क्या हो रहा है कि लोगों तक भी तो जो गुड है उसको पहुंचाया जा रहा है। कैसे, अब मान लीजिए डेवलप्ड है, तो वैसे क्या होता था कि ये जो डेवलप्ड है प्रोडक्शन करते जा रहा है, प्रोडक्शन करते जा रहा है, और ये मार्केट में मोनोपोली कर रहे ले रहे थे। मोनोपोली कैसे कि मीन्स यही प्रोड्यूसर है तो ये जितना चाहेंगे उतना अपना क्या कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, राइट, उस प्रोडक्ट को। लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब ये कार्बन ज़्यादा नहीं रिलीज कर सकते हैं, तो इसके लिए इनको कार्बन क्रेडिट खरीदना पड़ रहा है। तो अगर ये मार्केट में मोनोपोली करना चाहेंगे तो ये अपना क्या करेंगे और रेट हाई कर देंगे, राइट। तो इसीलिए इस पर क्या कर रहा है, एक कंट्रोल बनाया गया है। नेक्स्ट क्या है, can be integrated with national measurement reporting and verification system to meet international reporting requirements, right. तो इस प्रकार से जो इंटरनेशनल लेवल पर जो है मार्केट सिस्टम को भी कंट्रोल कर लिया गया और आपका जो है कार्बन जो क्रेडिट है उसको भी इंट्रोड्यूस कर पाए और जो आपका क्या है कि कार्बन को रिडक्शन कर पाए। टोटल वही दिया गया है। नेशनल कार्बन रजिस्ट्री, जो रजिस्ट्री के बारे में बताया हमने यूएनडीपी, राइट। तो carbon matrix facilitating trading of carbon credits, right. तो वही है आपका trade sale and purchase of carbon. Article six of Paris Agreement allows countries to voluntarily cooperate with each other to achieve emissions reduction target set out in their nationally determined contribution, right. तो ये एनडीसी के बारे में बताया है जो अभी हमने इसके पहले प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, तो उसको अभी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका मिशन लाइफ। मिशन लाइफ आपके जो आता है इसके बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे, राइट। तो देखिए, तो मिशन लाइफ आपका होता क्या है, देखिए तो सबसे पहले ये तो आपको सबको पता होगा कि लाइफ मीन्स क्या होता है आपका जीवन, लाइफ जीवन। तो लेकिन यहाँ पर जो लाइफ इंट्रोड्यूस किया गया है, टर्म जो यूज किया गया है, इसका मतलब है life style for environment, life style for environment, life style for environment. तो देखिए ये होता क्या है आपका लाइफ स्टाइल फॉर ENVIRONMENT, इसको हम लोग समझते हैं। देखिए ये क्या कर रहा है कि एक ऐप लॉन्च किया गया है, मिनिस्ट्री, उसका नाम क्या है, मेरी लाइफ ऐप। मेरी लाइफ ऐप एक ऐप लॉन्च किया गया है, was launched by M O E F C C, right. M O E F C C means ministry of environment, environment forest and climate change. इनके द्वारा एक लाइफ ऐप लॉन्च किया गया है, मेरी लाइफ ऐप। तो ये न्यूज में क्यों था, देखिए कि मीन्स ये क्या कर रहा है आपका कि ये कोई पर्सन है, ये एग्जांपल लेता हूँ, राइट। ये आपका इंडिविजुअल पर्सन है, मान लीजिए आप, आप हैं जो वीडियो देख रहे हैं, राइट। तो ये आप हैं, राइट। तो आपको ये एम्पावर करेगा, एम्पावर की मीन्स कैसे करेगा कि ये जो आप यंग हैं, राइट, तो आपको एम्पावर करेगा कि आपको कैसे टैकल करना है। टैकल मीन्स कि आपको ENVIRONMENT को कैसे प्रोटेक्ट करना है, इसके बारे में क्या होगा कि आपको जानकारी दिया जाएगा, राइट। तो ये आपके इसी ऐप के बारे में बात कर रहा है कि मीन्स आपको जो डेली लाइफ में आप यूज करते हैं चीज़ें, उसको कैसे आप जो है यूटिलाइज कर सकते हैं कन्वेंशनली, कि मीन्स ENVIRONMENT फ्रेंडली कैसे यूज कर सकते हैं, उसी के बारे में बात कर रहा है। इसी को ही मिशन लाइफ नाम दिया गया है। देखिए, aims to empower youngsters and encourage their participation in tackling climate change through simple actions in daily life, right? कि मीन्स डेली लाइफ में आप जो कुछ भी यूज करते हैं उसके थ्रू आप जो है ENVIRONMENT को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उसी को ही मिशन लाइफ नाम दिया गया है। दूसरा पॉइंट कह रहा है कि it provides participative experience in a series of life related task under five themes, जिसमें आपके पांच थीम दिए गए हैं। नेमली फर्स्ट थीम क्या है आपका, सेव एनर्जी। फर्स्ट क्या है, सेव एनर्जी, की मीन्स आपको जो एनर्जी है उसको सेव करना है। दूसरा है आपका सेव वाटर, वाटर को भी प्रोटेक्ट करना है। तीसरा आपका है रिड्यूस सिंगल यूज प्लास्टिक को भी रिड्यूस करना है। चौथा आपका adopt sustainable food system, right. और पांचवा ये है आपका कि adopt healthy life style, right. तो ये आपको पांच पता होना चाहिए कि जो मिशन लाइफ है ये किससे आपका है कि आपको प्रोटेक्ट करना है किसको, ENVIRONMENT को, जिसमें आपके पांच थीम दिए गए हैं, save energy, save water, reduce single use plastic और adopt sustainable food system, right, और adopt health healthy life style, right. तो यहाँ से आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब उसके बाद क्या कह रहा है कि ये, ये इसके बारे में थोड़ा सा बताया गया है कि ये होता क्या है। इसको देखते हैं कि आपका जो, ये आपका लाइफ जो है, लाइफ स्टाइल ENVIRONMENT है, ये होता क्या है, इसके बारे में बताया गया है। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट कह रहा है आपका, an India led global mass movement to nudge individual and community action to protect and preserve ENVIRONMENT, right. तो ये पहला पॉइंट क्या कर रहा है आपका कि इंडिविजुअल और जो कम्युनिटी है उसको हम लोग क्या करेंगे कि ये अवेयरनेस करेंगे, राइट, ताकि आप जो है ENVIRONMENT को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। दूसरा कह रहा है launched by India at UN climate change conference, right, UNFCCC COP 26 in 2021, right. तो ये आपका कब लॉन्च हुआ गया था, 2021 में लॉन्च किया गया था अंडर द कॉप 26। नोडल मिनिस्ट्री कौन सा है आपका, ministry of ENVIRONMENT forest and climate change, right, for national level coordination and implementation, right. तो ये O E F C C ही इसका नोडल मिनिस्ट्री है। तो नोडल मिनिस्ट्री के बारे में स्टेटमेंट पूछ सकता है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव तो हमने बताया ही है, right, to translate vision of life into measurable impact, right. तो इसको क्या किया जाए अब, मेजरेबल इम्पैक्ट कैसे कि मान लीजिए इंडिया है तो इंडिया में पूरा पॉपुलेशन ही तो है, और ENVIRONMENT को मान लीजिए इंडिया है तो इंडिया के पॉपुलेशन को कौन डिस्ट्रॉय, सॉरी पॉपुलेशन करें, राइट, ENVIRONMENT को कौन डिस्ट्रॉय करेगा, पॉपुलेशन ही करेगा। तो पॉपुलेशन में ही अवेयरनेस आ जाएगी, तो इसको क्या किया जाता है आपका जो है टैकल किया जा सकता है, रिड्यूस किया जा सकता है। तो वही आपका कह रहा है। दूसरा पॉइंट कह रहा है mobilise at least 1 billion Indians and other global citizens to take individual and collective action for protecting and preserving the ENVIRONMENT in the period 2022 to 2027, right. तो इस प्रकार से आपका बता रहा है कि इसके द्वारा मिशन लाइफ के द्वारा यह टारगेट दिया गया कि 2022 से 27 तक इसको जो है इरेडिकेट आपका रिड्यूस किया जा सकता है। नेक्स्ट कह रहा है कि within India at least 80% of all village and urban local bodies are aim to become ENVIRONMENT friendly by 2018, right. और इसका यह एम है और यह आंकड़ा लगाया गया है कि 80% जो विलेज पॉपुलेशन और अर्बन पॉपुलेशन है वो क्या करेगा कि ENVIRONMENT फ्रेंडली हो जाएगा आपका। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है आपका कि नज इंडि, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, इसको हम लोग देख सकते हैं। ये आपका इंटरनेशनल लेवल के कॉन्टेक्स्ट में दिया गया, life acknowledged by various international fora, for आपका इसके बारे में बता रहा है। तो देखिए क्या कह रहा है, फर्स्ट वाला IPCC climate change 2022, right. Second point कह रहा है कि mitigation of climate change working group third report 2022, right. Cover decision of Sharm el Sheikh implementation plan 2022, right. ये आपका किसके बारे में बात कर रहा है, COP twenty seven, right, COP twenty seven आपका बात कर रहा है। कोप ट्वेंटी सेवन कहाँ पे हुआ था? शर्म एल शेख में आपका हुआ था, राइट, तो उसके बारे में बात कर रहा है। G seven communique adopted in Sapporo Japan 2013, right, Shanghai cooperation के बारे में एस सी ओ कम्युनिकेट 2020। तो ये और जी ट्वेंटी लीडर डिक्लेरेशन, राइट। तो ये देखिए बता क्या रहा आपका कि मीन्स ये इतने जगह हैं जिस, जिसमें क्या हुआ, जो भी मीटिंग्स हुए हैं इसमें जो है इसका जिक्र किया गया आपका, किसका, मिशन लाइफ के बारे में जिक्र किया गया था, उसी के बारे में आपका बता रहा है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देख सकते हैं, कह रहा है कि nudge individuals and communities to practice sustainable life style, right, कि उनको क्या अब, अब, अब लोगों टिल्ट हो रहे हैं किधर, आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ टिल्ट हो रहे हैं। जैसे कि हमने एग्जांपल बताया था, ये रोड है, रोड पे आपका व्हीकल्स चल रहे हैं, व्हीकल्स कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहे हैं, लेकिन अब क्या हो रहा है कि पेड़ पौधे लगाए जा रहे हैं आपके रोड पर भी, ये क्या कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर ले रहे हैं, राइट। तो इस प्रकार से आपका इनिशिएटिव लिया गया है सस्टेनेबल लाइफ के लिए। Those who practice such a life style are recognized as pro planet people, right, कि मीन्स जो भी क्या कर रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ यूज कर रहे हैं, आपका ENVIRONMENT फ्रेंडली की तरफ यूज कर रहे हैं, उनको क्या बोला जा रहा है, प्रो प्लेनेट पीपल, कि मीन्स ये लोग क्या कर रहे हैं, अब प्लेनेट को सुरक्षा करना चाहते हैं। सेवन थीम ऑफ लाइफ, इसका सेवन थीम क्या क्या है, पहला आपका सेव एनर्जी, उसी में क्या और है, दूसरा आपका है सेव वाटर, तीसरा है सो से no to single use plastic, right, तो प्लास्टिक का यूज नहीं करना है। चौथा आपका है adopt, adopt sustainable life style, right, ये फोर्थ पॉइंट आपका हो गया। फिफ्थ आपका है रिड्यूस वेस्ट, राइट, वेस्ट को आपको क्या करना है, कम करना है। सिक्स्थ आपका है adopt healthy life style. Seventh है आपका रिड्यूस ई वेस्ट, राइट। उसके बाद नेक्स्ट आता है इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज्म, कि इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा इसके बारे में बता रहा है। Coordinated and concerned actions by ministries and department, right, तो उनके द्वारा जो है कोऑर्डिनेट किया जाएगा, और कोऑर्डिनेट मीन्स कि फंडिंग वगैरह किया जाएगा और इसको हेल्प किया जाएगा। Next, compiling a comprehensive and non exhaustive list of 75 life actions for individual communities and institutions, right, तो इनके द्वारा कुछ गाइडलाइंस जारी किया जाएगा इंडिविजुअल के लिए भी और कम्युनिटी के भी द्वारा जो है इसको फॉलो करने के लिए। Identification of key performance indicator and impact of life actions, right, तो इसको कंसीडर करके लोगों में अवेयरनेस फैलाया जाएगा, जैसे कि सीएफसी के बारे में फैलाया गया, एचएफसी के बारे में फैलाया गया, राइट। तो ये सब क्या कर रहे थे आपका जो है, अ, ENVIRONMENT को एक पॉइजन थे, राइट, ENVIRONMENT के लिए ये क्या थे, पॉइजन थे। तो इस, इस प्रकार से इसमें अवेयरनेस फैलाया गया और इसको रिड्यूस किया गया। तो उसी प्रकार से आपका की परफॉर्मेंस इंडिकेटर जो है उसमें तैयार किए जाएँगे और लोगों में उसमें अवेयरनेस फैलाया जाएगा। Creation of life dashboard, right, तो ये आपका लाइफ का डैशबोर्ड बनाया जाएगा। डैशबोर्ड मीन्स एक चार्ट तैयार किया जाएगा कि क्या-क्या चीज़ें इसमें आपको फॉलो करना है, क्या नहीं फॉलो करना है, उसी को डैशबोर्ड बोला जाता है।
और इससे कुछ रिलेटेड न्यूज छोटे दिए गए हैं उसके बारे में बात कर रहा है। Environment information awareness capacity building and livelihood programme, right. देखिए ये आपका क्या है, कहाँ पर था, राय, Raipur has created a world record by taking a life, right. तो रायपुर जो है आपका वो क्या किया गया है, एक वर्ल्ड का रिकॉर्ड बना दिया गया है किसमें, जो लाइफ का एक एग्जाम्पल दिया गया है। कैसे कि pledge a over three twelve point three eight lakh by people to conserve environment, right. तो जो रायपुर के लोग हैं वो मिशन लाइफ के तहत बारह पॉइंट अड़तीस, राइट, twelve point three eight lakh ये क्या किए हैं, अपना जो है ENVIRONMENT को प्रोटेक्ट किए हैं, वही कह रहा। उसके बाद क्या कह रहा है, इससे इसके रिलेटेड थोड़ा सा क्या है कि फिर वही है आपका ministry of environment forest and climate change, ये आपका फंडिंग करते हैं टू फैसिलिटेट कलेक्शन, राइट। तो देखिए कोई भी चीज़ को हमको क्या करना है, इनिशिएटिव लेना, तो उसके लिए पैसे भी चाहिए। तो पैसे आपको कौन फंड करते हैं, ministry of environment forest and climate change द्वारा फंडिंग किया जाता है। Analysis and dissemination of information on various facets of environment, right. तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो ऑब्जेक्टिव हैं उसको लिए फंडिंग करता है आपका एम ओ ई एफ, राइट। तो इस प्रकार से आपका दो और पॉइंट्स है इसमें देख सकते हैं कि one of the three central sector sub scheme under environment education awareness research and skill development, right. तो ये इसके एरिया हैं, एजुकेशन भी इसमें मीन्स लोगों में एजुकेशन दिया जाएगा, अवेयरनेस दिया जाएगा, रिसर्च एंड रिसर्च भी इसमें किया जाएगा, स्किल डेवलपमेंट किया जाएगा, ताकि इसको कैसे जो है इरेडिकेट प्रोटेक्ट किया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट है other two components, right, environment education programme and environmental research and development programme, right. तो इसके तहत इसको जो है प्रोटेक्ट किया जाएगा। और ये अपना रिप्लेस किया गया है किसके द्वारा, इनविस, इनविस means environmental information system, right. Next point आ जाता है आपका right to repair. Right to repair क्या होता है इसके बारे में हमको अब पढ़ना है, राइट। तो देखिए, तो राइट टू रिपेयर के बारे में हम लोग समझते हैं। देखिए राइट टू रिपेयर होता क्या है, सबसे पहले तो हमको ये पता होना चाहिए। जैसे कि देखिए अभी आप जो वीडियो देख रहे हैं ये किसमें, या तो मोबाइल में देख रहे होंगे, या तो लैपटॉप में देखेंगे, या फिर आपको एलईडी स्क्रीन पे देख सकते हैं, राइट। इतने चीज़ों में देख सकते हैं। तो देखिए आपका ये जो, जिसमें आप देख रहे हैं ये क्या है, आपका इलेक्ट्रॉनिक सामान है, राइट, इलेक्ट्रॉनिक सामान है। तो ऐसा तो है नहीं कि ये लाइफ टाइम चलेगा, ये कभी ना कभी क्या होगा आपका, खराब होगा, राइट। तो खराब होगा तो उसको क्या करेंगे आप, बनवाएँगे, राइट। उसी को बोला जाता है राइट टू रिपेयर। जैसे कि अभी क्या देखा जा रहा था कि अभी क्या हो रहा कि इतना ज़्यादा कॉस्ट हो गया था रिपेयर का कि लोग क्या कर रहे थे कि इसको बनवाने गए तो जितने का मोबाइल है उतना आपका क्या पड़ जा रहा है, उसका रिपेयरिंग का कॉस्ट पड़ जा रहा है। तो लोग बनवा नहीं रहे थे, उससे उसको क्या हो रहा था, खराब कर दिया जाता, फेंक दिया जाता था, राइट। तो उसी को कंसर्न किया गया है और इसीलिए एक आपका लाया गया कि जो मिशन लाइफ अभी हम लोग पढ़े हैं ऊपर लाइफ कि मीन्स क्या करना है आपका, प्रोटेक्ट करना है क्या, जो आपका environmentally, right. तो इससे क्या होगा कि इन्वायरमेंट को बहुत लॉस हो रहा है, राइट। तो इसीलिए क्या किया गया है, आप ऑप्टिमल यूज किया जाए किसी भी आपका क्या है जो आपका कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान है उसका ऑप्टिमल यूज करने के लिए कि मीन्स उसको बार बार आप रिपेयर कर सकें, उसी को इसमें पढ़ना है, उसी को बोल रहा है राइट टू रिपेयर, राइट। देखिए इसमें हुआ क्या, ministry of electronics and information technology, ये उसी को माइटी बोला जाता है, launched pilot project on IRSO. IRSO आपका क्या है, electronics repair service outsourcing, right. कि इसको क्या करना है, आपको जो है रिपेयर करवाना है। और ये माना जा रहा है कि जो आपका इंडिया है वो पूरे वर्ल्ड में वो फर्स्ट पर आपका जो है देखा जा रहा है। देखिए the initiative aims to make India the repair capital of the world, कि मीन्स पूरे वर्ल्ड का रिपेयर कैपिटल बनाने की तरफ जो है इसका कंसर्न है भारत को, कि मीन्स पूरे वर्ल्ड के लोग यहाँ पर आकर अपना रिपेयर कर सकते हैं, राइट। इरसो इन्वॉल्व्स, इरसो मीन्स कि electronics repair services outsourcing, involves outsourcing defective damage electronics items to Indian repair service organisation, right. कि उसको क्या करना है, आपका रिपेयर करवाना है, जैसे कि refurbishment and calibration achieve optimal functionality, right. कि मीन्स एक मोबाइल ही है आपका तो इसका ड्यूरेशन आपका दस साल पंद्रह साल जो भी चल सकता है उतना चलाया जा सके, राइट। तो ऑप्टिमल यूज करने के लिए इसको रिपेयर किया जा सकता है, उसी के बारे में बात कर रहा है। नेक्स्ट कर रहा है आपका कि अबाउट राइट टू रिपेयर, इसके बारे में देखिए, notion that consumers should have the right to repair their lawfully purchased products directly और by selecting a repair service for their choice, right. तो देखिए ये क्या कह रहा है कि मीन्स जहाँ से आप खरीद रहे हैं वहाँ पर भी जाके आप जो है क्या कर सकते हैं, रिपेयर करवा सकते हैं, या फिर आप नहीं चाहते हैं कि मैं जाऊँ वहाँ पर रिपेयर करवाने, तो आप चाहते हैं घर पे ही मेरे रिपेयर हो जाए तो घर पे ही हो जा रहा है। जैसे कि अभी आपको देख रहे हैं कि रेफ्रिजरेटर वगैरह की फ्रिज वगैरह खरीदने जाइए तो फाइव स्टार जो भी है, राइट, तो फाइव स्टार जो रेफ्रिजरेटर आ रहे हैं कि मीन्स जिसमें पाँच स्टार दिया गया वो आपका क्या हो रहा है कि दस दस साल का वारंटी दिया जा रहा है कि मीन्स दस साल तक अगर आपका ख़राब होता है तो आपके ही घर पे ही आकर वो क्या करेंगे, आपका रिपेयर कर जाएँगे, राइट। तो ये किस में आ गया आपका, एक इसी का एग्जाम्पल हो गया कि राइट टू रिपेयर। अब जो भी सामान आप खरीद रहे हैं उसका जो वारंटी वगैरह बहुत ज़्यादा दिया जा रहा है, इसीलिए कि ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन किया जा सके, राइट। तो अब आप सोच रहे होंगे कि यार दस साल तक चलाने के लिए तो इससे उन लोगों का फ़ायदा क्या हो रहा है, तो उन लोगों को फ़ायदा बहुत हो रहा है। देखिए कैसे कि मीन्स अभी पहले क्या था कि जो चीज़ हम लोग क्या करते थे दो रुपए में खरीदते थे, वो अभी कितने का मिल रहा है, बीस रुपए का मिल रहा है, राइट। तो ये कॉस्ट आप उसी में इंक्लूड कर लिए हैं कि मीन्स इसमें वियर एंड टीयर जो भी आपके हो रहे हैं कि मीन्स डैमेज होंगे तो बनाने आएगा, उसका कॉस्ट पहले ही वो लोग ले चुके हैं, राइट। तो इसीलिए फ्री में कर देते हैं। नेक्स्ट कह रहा है इनिशिएटिव इन इंडिया, उसके बाद इन इंडिया में क्या क्या इनिशिएटिव लिया गया। पहला बता रहा है कि department of consumer affair setup committee on the right to repair, right. कि मीन्स जो डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर है तो इसके लिए आपका डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर भी बनाया गया है। डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर आपका क्या करता है, ये आपका क्या करता है कि इसको रिपेयर के लिए क्या करता है कि कोई भी शिकायत अगर है तो उसमें अपना डाल सकता है और उसके द्वारा उनका प्रोडक्ट जो है वो रिपेयर किया जाएगा। तो वही है मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स बनाया गया है, फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, ये आपका एक पोर्टल भी बनाया गया है। तो इस प्रकार से आप इसको जो है देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका carbon border adjustment mechanism. Carbon border adjustment mechanism होता क्या है इसको हम लोग समझते हैं। तो इसको आप लोग इस फ्लो चार्ट के माध्यम से समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक आपका फ्लो चार्ट दिया गया है, इसके माध्यम से आप लोग समझ सकते हैं। जैसे कि देखिए एक सप्लायर है यहाँ पर दिया गया है जो नॉन यूरोपियन यूनियन से है, राइट। तो वो अपना जो प्रोडक्ट है उसको क्या कर रहा है, सप्लाई कर रहा है, राइट। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग सप्लाई कर रहा है। तो इसको बैरिकेड यहाँ पर कर दिया जा रहा है, स्टॉप कि मीन्स आप इनको रोक दिया जाएगा। कब रोक दिया जाएगा, अगर इनके पास क्या है, सर्टिफिकेट नहीं है किस चीज़ का, आपका carbon border adjustment mechanism certificate नहीं है, राइट। तो इनको क्या किया जाएगा, रोक दिया जाएगा। तो वही है कि मीन्स अगर इनके पास सर्टिफिकेट होता है तो फिर ये क्या कर देंगे, आपका जो है इनका ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। तो इसीलिए जो है हम लोग इसमें पढ़ेंगे किसके बारे में कि ये होता क्या है। तो अभी हम लोग इसको पढ़ेंगे कि कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म ये होता क्या है, इसको हम लोग अभी पढ़ेंगे, राइट। यहाँ पर देख सकते हैं कि बायर है एक, राइट। यहाँ पर देखिए सबसे पहले दिया गया है कि carbon border adjustment mechanism not applicable on European Union, right. कि ये यूरोपियन यूनियन पर नहीं आपका लागू होता है। कौन सा, C B A M carbon border adjustment mechanism होता है वो यूरोपियन यूनियन पर लागू नहीं होता है। और ओरिजिनेटिंग गुड्स, राइट, ये सप्लायर है, एक सप्लाई कर रहा है, राइट। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सप्लाई कर रहा है ट्रांसपोर्ट और ये बेचा जाएगा। अगर ये यूरोपियन यूनियन का है तो वो बेच सकता है, लेकिन वो यूरोपियन यूनियन का अगर नहीं है, नॉन यूरोपियन यूनियन है, तो उनको लेना पड़ेगा क्या, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म जो है सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, राइट। तो अब समझते हैं कि ये होता क्या है आपका। तो यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ से स्टार्ट होता है आपका, देखिए। और ये न्यूज में क्यों है, सबसे पहले इसको समझते हैं। देखिए India aims to utilise green energy to help industries deal with European Union's carbon border adjustment mechanism, right. कि मीन्स जो इंडिया है आपका वो अभी क्या करना चाहती है कि ग्रीन एनर्जी से क्या हो, जो भी इंडस्ट्रीज वगैरह जो भी डेवलपमेंट करना है वो किससे हो आपका, ग्रीन एनर्जी से। Green energy in the sense कि आपका जैसे कि अभी सोलर पैनल वगैरह है तो ये भी आपका क्या हो गया कि सनलाइट से उपयोग कर किया जा रहा है, राइट। तो ये सब क्या हो गया आपका ग्रीन एनर्जी मीन्स कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली एनर्जी जो है उसको क्या बोला जाएगा, ग्रीन एनर्जी बोला जाएगा, राइट। देखिए अब इसके बारे में बता रहा है आपके कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म होता क्या है। देखिए policy instrument to put a fair price on the carbon emitted during the production of carbon intensive goods that are entering the EU and to encourage cleaner industrial production in non-EU countries, right. ये क्या कह रहा है आपका कि मीन्स एक ये क्या हो जाता है कि एक बैरिकेटर हो जाता है। बैरिकेटर कैसे हो जाता है कि मीन्स ये रोकेगा किस चीज़ को कि जो कार्बन जिस, जो भी प्रोडक्ट बनाने में आपका कार्बन की यूटिलाइजेशन हो जाए उसका एक जो प्राइस है राइट, उसमें ज़्यादा फ्लक्चुएशन ना देखने को मिले। इसके लिए क्या होता है कि एक आपको जो है सर्टिफिकेट इशू किया जाता है। दूसरा कह रहा है कि under this importers must purchase carbon certificate equivalent to the EU carbon pricing rule, right. कि मीन्स जो आपका इसके द्वारा जो प्राइस आपका फिक्स किया जाएगा उसके लिए आपको क्या करना होगा, जो है आपको ये परचेज करना पड़ेगा कि जो आपका इम्पोर्टिंग सर्टिफिकेट कार्बन सर्टिफिकेट जो है उसको आपको परचेज करना होगा। जैसे कि अभी हमने बताया कि नॉन ईयू है वो अपना ट्रांसपोर्ट कर रहा है तो वो कर नहीं सकता है जब तक वो खरीदेगा नहीं। क्या कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म जब तक सर्टिफिकेट ये खरीदेगा नहीं तब तक ये अपना सेल नहीं कर सकते हैं, राइट। तो वही कह रहा है कि इनको खरीदना पड़ेगा। EU importers can claim CBAM liability deductions if non-EU producers have already paid emissions fees in their respective countries, right. तो ये क्या कह रहा है आपका कि जो आपका ईयू है वो क्लेम कर सकता है कि अगर कोई पे नहीं कर रहा है और डायरेक्ट ये क्या कर रहे हैं सेल एंड परचेज कर रहे हैं, राइट। और ये किसमें आता है आपका reporting under it started from 1 October 2023, right, becomes operational in its definitive phase on 1 January 2026, right. तो ये आपका लागू हो जाएगा 2026 1 जनवरी से, राइट, ये लागू हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्या कर रहा है, design to be compatible with W T O rules, इनकी मीन्स ये किस, किसके बेसिस पर चलेगा आपका, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके बेसिस पर ये आपका रूल किया जाएगा। It like a non tariff barrier, की मीन्स ये किसकी तरह होगा आपका, नॉन टैरिफ बैरियर की तरह होगा फॉर इंडियन एक्सपोर्ट्स, राइट। तो नॉन टैरिफ बैरियर्स की तरह होगा आपका। Non tariff barrier is any measure that other than a customs tariff that acts as a barrier to international trade, right. Goods covered by CBAM means carbon border adjustment mechanism. इसमें क्या-क्या आपके सामान आते हैं ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका, कौन कौन सा सामान आता है। तो आयरन आता है, स्टील आता है, सीमेंट आता है, एल्यूमिनियम आता है, फर्टिलाइजर, इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रोजन, राइट, ये सब चीज़ें आते हैं। तो देख रहे हैं हम लोग ये सभी चीज़ें आपका क्या हो गया कि जहाँ पर इंडस्ट्री में बनाया जाता है वहाँ पर कार्बन का रिडक्शन होता है आपका, राइट। तो इसीलिए जो है ये आपका कार्बन इंसेंटिव प्रोडक्ट्स हो गए, तो इसीलिए इसके लिए ये आपका सी बी एम बनाया गया है, carbon border adjustment mechanism certificate बनाया गया है, ताकि वो है आप अगर आप उसको खरीदते हैं तभी जो है आप उसका ट्रेड कर सकते हैं, राइट। तो ये आपका टोटल वही दिया गया है कि देखिए target to reducing net zero green house gas emissions by at least 55% by कि मीन्स 55% जो है वो आपका ए, क्या करना है, ग्रीन हाउस गैस को रिडक्ट, डिडक्शन कर देना है 2030 तक फ्रॉम 1990 लेवल की मीन्स 1990 तक का राइट। 1990 से 2030 तक का लगभग 55% हमको क्या करना है, रिडक्शन कर देना है किस चीज़ का, जो हम लोग ग्रीन हाउस गैस रिलीज कर रहे थे। Other the carbon market reforms adopted by you, और क्या क्या उसमें रिफॉर्म किए गए कि मीन्स सुधार किया गया, जैसे कि सोशल क्लाइमेट फंड, उसके लिए क्लाइमेट फंड दिया जाए, सोशल क्लाइमेट फंड की मीन्स आप जो है कन्वेंशनल एनर्जी का यूज करें। दूसरा कह रहा है कि रिफॉर्मिंग एमिशन ट्रेडिंग सिस्टम की मीन्स उसमें रिफॉर्म किया जाए, जैसे कि देख सकते हैं कह रहा है कि European industries and energy companies should cut emissions by 62% by 2030 compare to 2005 level की मीन्स 2005 से लेके 2030 तक के बीच में आपको क्या करना है, 62% का जो है वो उसमें रिडक्शन करना है कि मीन्स आपको कार्बन का जो है डिडक्शन करना है। और इसमें छोटे-छोटे कुछ न्यूज हैं उसको देख सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हैं कि छोटे-छोटे कुछ न्यूज दिए गए हैं। देखिए ये कह रहा है related news, green deal with industrial plan, right, the European Union unveils green deal industrial plan, the proposal involve in, right. तो इसमें कुछ दिया नहीं गया है आपका, बस वही है कि नेट जीरो एमिशन वगैरह वही है आपका जो टोटल ऊपर पढ़े हैं। नेक्स्ट आता है डेप्ट फॉर क्लाइमेट स्वैप्स, राइट। तो इसको हम लोग समझते हैं आपका क्या होता है। नेक्स्ट टॉपिक आपका आएगा डेप्ट फॉर क्लाइमेट स्वैप्स। तो अब नेक्स्ट टॉपिक को हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, डेप्ट फॉर क्लाइमेट स्वैप्स, राइट, क्योंकि ये आपका, अ, अभी ये टॉपिक्स एंड हो गए हैं। तो, अ, अब जो है टॉपिक्स आने वाले हैं वो बड़े-बड़े टॉपिक्स आपके होंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। धन्यवाद।